तो इस लेक्चर में हम पेनिट्रेशन टेस्टिंग के बारे में समझेंगे, what is penetration testing. तो पेनिट्रेशन टेस्टिंग को एक शॉर्ट फॉर्म इसको पेन टेस्ट भी कहा जाता है, जैसे कि यहाँ पे मेंशन हुआ हुआ है पेनिट्रेशन टेस्टिंग को as a short pen test भी कहा जाता है। ये बेसिकली एक सिमुलेटेड साइबर अटैक होता है जो कंप्यूटर सिस्टम्स के ऊपर, नेटवर्क्स के ऊपर, वेबसाइट्स के ऊपर किया जाता है। जो रियल अटैक्स हो रहे होते हैं उसी तरीके से एक अटैक को सिमुलेट किया जाता है, उसी तरह का एक नकली अटैक किया जाता है जिसके अंदर सिस्टम को नुकसान नहीं पहुंचाया जाता, उनकी सिर्फ वल्नरेबिलिटीज़ को निकालने के लिए उस अटैक को परफॉर्म किया जाता है। सिंपली उसको हम कहते हैं पेनिट्रेशन टेस्टिंग, because हम सिस्टम्स को पेनिट्रेट कर रहे होते हैं, उनको तंग कर रहे होते हैं, उसके अंदर कितना हम पेनिट्रेट कर सकते हैं वो चीज़ें हम इसमें चेक कर रहे होते हैं। अब पेनिट्रेशन टेस्टिंग वेबसाइट्स के ऊपर भी की जा सकती है, एपीआईज़ के ऊपर भी की जा सकती है, इसके अलावा सिस्टम्स के ऊपर, web applications, mobile applications, network की पेनिट्रेशन टेस्टिंग होती है और डिफरेंट टाइप्स की पेनिट्रेशन टेस्टिंग होती है जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे। तो पेनिट्रेशन टेस्टिंग के अंदर उन वल्नरेबिलिटीज़ को निकालना मकसद होता है कि जिन वल्नरेबिलिटीज़ से कंपनी को या जिसकी वो वेबसाइट है या जिसका वो नेटवर्क है या जिस चीज़ के भी ऊपर पेनिट्रेशन टेस्टिंग करी जा रही है उसकी सिक्योरिटी को इंक्रीज़ करना, उसकी सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए पेन टेस्टिंग की जाती है, ताकि इसकी सिक्योरिटी इश्यूज़ या वल्नरेबिलिटीज़ जिनको हम कहते हैं उसको निकाल के बाद में उसको फिर जो है सही कर दिया जाए ताकि ये वल्नरेबिलिटी बाकी ना रहे। फिर तो सिस्टम को सिक्योर बनाने के लिए सिस्टम्स को ये पेनिट्रेशन टेस्टिंग की जाती है। तो कुछ मेथड्स होते हैं पेनिट्रेशन टेस्टिंग के। अब पहला है यहाँ पे एक्सटर्नल टेस्टिंग एंड दूसरा है यहाँ पे इंटरनल टेस्टिंग। तो एक्सटर्नल पेनिट्रेशन टेस्टिंग के अंदर कंपनी के बाहर से पेन टेस्टिंग की जाती है, मतलब कंपनी का जितना भी पब्लिक फेसिंग एसेट है, जितना भी पब्लिकली अवेलेबल एसेट्स है, उन सबको पब्लिकली अवेलेबल जगहों से, मतलब अगर वेबसाइट है तो उसको हम अपने घर पे बैठ के उसकी टेस्टिंग करेंगे तो वो कहलाएगी एक्सटर्नल, बिकॉज कंपनी के बाहर से हम बैठ के उस वेबसाइट को टेस्ट कर रहे हैं या उसकी पेन टेस्टिंग कर रहे हैं या पेनिट्रेशन टेस्ट कर रहे हैं उसका, तो ये कहलाता है एक्सटर्नल पेनिट्रेशन टेस्टिंग, मतलब कंपनी के बाहर से पेनिट्रेशन टेस्टिंग करना। और वहीं पे दूसरी तरफ हमारे पास आता है इंटरनल टेस्टिंग। इंटरनल टेस्टिंग का मतलब होता है कंपनी के अंदर से उन अटैक्स को सिमुलेट करना जो कि रियल वर्ल्ड में होते हैं। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक हैकर्स का ग्रुप है, वो आपकी कंपनी को नुकसान पहुँचाना चाहते हैं, तो वो क्या करेंगे, वो पूरा प्लान करेंगे, वो एक बंदा भेजेंगे, वो आपकी कंपनी में आएगा, इंटरव्यू देगा, फिर उसको आप जॉब दे देंगे, वो जॉब पे आप उसको रख लेंगे, फिर वो डेली आता रहेगा जॉब के ऊपर, एक दो हफ्ते तक वो आपको आपका ट्रस्ट बिल्ड करेगा अपने ऊपर, कुछ टाइम के बाद वो एक जो है इन्फेक्टेड यूएसबी आपके कंप्यूटर्स में लगा के चला जाएगा। हो सकता है मालवेयर इंस्टॉल कर दे आपके सिस्टम्स के अंदर, बिकॉज वो आपके कंपनी के अंदर, आपकी एम्प्लॉय के अंदर, आपके जो नेटवर्क है, नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके अंदर बैठ के वो काम कर रहा है, जो कि पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, वो सिर्फ एम्प्लॉयज़ के लिए अवेलेबल है वो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर। तो कंपनी को इंटरनल एंड एक्सटर्नल दोनों साइड से सिक्योर बनाना होता है। दैट्स वाई यहाँ पे external and internal penetration testing करी जाती है।